एक दिन अचानक मेरी पतनी मुझसे बोली, सुनो, अगर मैं तुम्हें किसी और के साथ दिनर और फिल्म के लिए बाहर जाने करको हूँ, तो तुम क्या कहोगे? मैंने कहा, मैं समझूंगा कि अब तुम मुझसे प्यार नहीं करती। उसने कहा, मैं तुम से प्यार करती हूँ, लेकिन मुझे पता है कि वह और भी अपसे बहुत प्यार करती हैं, और आपके साथ कुछ समय बिताना उनके लिए सपने जैसा होगा। तुम दोनों के बीच कोई परिशानी तो नहीं? मा ने पूछा, मेरी मा थोड़ा शक्की मिजास की वरत थी, उनके लिए मेरा इस किस्म का फोन मेरी किसी परिशानी का संकेत था, नहीं नहीं, कोई परिशानी नहीं मा, बस मैंने सुचा था कि आपके साथ बाहर जाना एक उन्हों ही चलेंगे, उन्होंने इस बारे में एक पल के लिए सोचा और फिर कहा ठीक है, शुक्रवार की शाम को जब मैं उनके घर पहुँचा, तो मैंने देखा वह भी दरवाजे पर इंतजार कर रही थी, वो एक संदर पोशाक पहने हुई थी और उनका चहरा एक अलग स से खुशी से चमक रहा था, कार में माने कहा, मैंने अपने सहलियों को बताया कि मैं अपने बेटे के साथ बाहर खाना खाने के लिए जा रही हूँ, वे काफी प्रभावित थी, हम लोग मा की पसंद वाले एक रेस्टोरेंट पहुचे, जो बहुत शांदार तो नहीं, मगर अच्छा और आरमदायक था, हम बैट गए, और मैं मैनू देखने लगा, मैनू पढ़ते हुए मैंने आँख उठा कर देखा, तो पाया कि मा मुझे ही देख रही थी, और एक उदास से मुस्कान उनके होटों पर थी, जब तुम छोटे थे, तो ये मैनू मैं तुम्हारे ल समय कब निकल गया, हमें पता ही नहीं चला, बाद में वापस घर लोटते समय, मा ने कहा, कि अगर अगली बार मैं उन्हें बिल का पेमेंट करने दू, तो वो मेरे साथ दुबारा डिनर के लिए आना चाहेंगी, मैंने कहा, मा जब आप चाहो, और बिल पेमेंट कौन करता ह इससे क्या फर्क पड़ता है, मा ने कहा कि फर्क पड़ता है, और अगली बार बिल वो ही पे करेंगी, घर पहुचने पर पतनी ने पोचा, कैसा रहा सब, बहुत बढ़िया, जैसा सोचा था उससे कहीं ज़ादा बढ़िया, मैंने जवाब दिया, इस घटना के कुछ दिनो की रसीत के साथ मा का एक ख़त था, जिसमें मा ने लिखा था, मेरे बेटे, मुझे पता नहीं कि मैं तुम्हारे साथ दुबारा डिनर पर जा पाओंगी या नहीं, इसलिए मैंने दो लोगों की खाने के अनुमानित बिल का एडवांस पेमेंट कर दिया है, अगर मैं नहीं जा पाओं तो तुम अपनी पतनी के साथ भोजन करने जरूर जाना, उस रात तुमने कहा था ना कि क्या फर्क पड़ता है, मुझ जैसी अकेली रहनी वाली बूड़ी औरत को फर्क पड़ता है, तुम नहीं जानते उस रात तुमारे साथ बीता हर पल मेरे जीवन के सबसे बहतरीन समय में से एक था, बगवान तुम्हें सदा खुश रखे, लव यू मेरे बेटे, तुमारी मा, उस पल मुझे अपनों को समय देने और उनके प्यार को महसूस करने का महत्व मालूम हुआ, जीवन में कुछ भी आपके अपने परिवार से जादा महत्व पुर्ण न जिनके बुढ़े माता पिता हो, जिनके छोटे बच्चे हो, और जिनको प्यार करने वाला और उनका इंतजार करने वाला कोई हो, क्योंकि धन तो आता जाता रहता है, मगर अपने चले जाए तो लौट के नहीं आते,